आज हम शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर टेन, ठीक है? ये आपकी हिंदी और मैथ्स का ये तो मैं बना रही हूँ, आप लोग ले लेंगे। तो चलिए पहले से पढ़ना शुरू करते हैं, अच्छे से आप लोग इसे लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, अपना नाम, विषय, क्लास, कार्यपत्रिका यानी कि दस और अपने कक्षाध्यापक का नाम यानी क्लास टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। तो चलिए इसे पढ़ते देखते हैं आज हमें क्या पढ़ना है। चिट्ठियों की अनूठी दुनिया, ये आपका हिंदी का पार्ट है। मैं आप लोगों से बार बार यही बात कह रही हूँ कि आप लोग जो वर्कशीट्स आती हैं इनको अच्छे से पढ़ें, क्योंकि अगर आपके एग्जाम्स होते हैं तो आपके क्वेश्चंस जो हैं वो वर्कशीट से ही आएंगे। क्योंकि देखिए आपको और कोई इस तरह से पढ़ाई हो नहीं रही पा रही है, ठीक है ना, आप कोचिंग वगैरह जा पा रहे हैं, इस वजह से जो भी आपको वर्कशीट के थ्रू पढ़ाया जा रहा है वही आपके लिए इस वक्त सिलेबस है और आप लोग उसको ही पढ़ें, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। पत्रों की दुनिया भी अजीब और गरीब है, यानी कि जो पत्र हैं उनकी दुनिया भी अजीब गरीब है और उसकी उपयोगिता हमेशा से बनी रही है, यानी कभी भी उसकी कोई उपयोगिता में कमी नहीं आई है, यानी उसकी इम्पोर्टेंस में कोई कमी नहीं आई है। पत्र जो काम कर सकते हैं वह संचार के आधुनिकतम साधन नहीं कर सकता, यानी जो काम पत्र करता है वो और कोई नहीं कर सकता, चाहे मोबाइल, एसएमएस कुछ भी हो। पत्र जैसे संतोष संतोष फ़ोन या एसएमएस का संदेश कहाँ दे सकता है। पत्र एक नया सिलसिला शुरू करते हैं और राजनीतिक, साहित्य तथा कला के क्षेत्रों में तमाम विवाद और नई घटनाओं की जड़ भी पत्र ही होते हैं। यानी अब कहने का मतलब ये है कि जो एक पत्र है वो हमारी ज़िंदगी में बहुत अहम भूमिका निभाता है, यानी कुछ राजनीति हो या कुछ भी हो, हर मामले में पत्र कहीं ना कहीं काम आता है। दुनिया का तमाम साहित्य, यानी दुनिया में जो भी चीज़ें लिखी गई हैं पत्रों पर केंद्रित है, यानी उनका मेन पॉइंट जो है वो पत्र ही है। और मानव सभ्यता के विकास में इन पत्रों की अनूठी भूमिका निभाई है, यानी ये जो हमारा विकास, मानव सभ्यता का जो विकास हुआ उसमें भी हमें पत्र, देखिए पत्र का मतलब एक पत्र तो ठीक है, ये पत्र का मतलब होता है कि जो चिट्ठी आती है, लेकिन पत्र का मतलब वो भी होता है कि जो छोटे छोटे टुकड़ों पे हमें चीज़ें लिखी हुई मिलती हैं, ठीक है। तो अब क्या है, ये मानव के लिए भी बहुत अनोखी भूमिका निभाई है। अब जैसे देखिए जवाहरलाल नेहरू थे, उन्हें अहमदनगर के किले में बंद किया गया था, तो उनके साथ और भी बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्हें उस किले में कैद किया गया था। किसने किया था? अंग्रेज़ों ने किया था। क्यों? क्योंकि ये लोग कहते थे कि हमारे देश को आज़ाद करो, अंग्रेज़ों को ये बुरा लगता था। तो क्या है, वहाँ उनके साथ क्या हुआ, या उन्होंने वो एक साल या दो साल की जो भी अवधि थी, समय अवधि है ना, उसको कैसे बिताया, वो उन्होंने किस में लिखा? वो उन्होंने ख़तों के ज़रिए यानी पत्रों के ज़रिए ही लिखा। तो क्या है, हम उनको ही पढ़ते हैं तभी आज हमें पता चलता है कि वो अहमदनगर के किले में इस तरह से कैद हुए थे। उसका प्रूफ हमें वहीं मिलता है। अगर वो इस तरह से पत्र नहीं लिखते तो क्या हमें मिल पाता? नहीं मिल पाता, ठीक है।
इसी तरह से लिखते हैं, पत्रों का भाव सब जगह एक सा है, यानी कि पत्रों का जो मतलब इम्पोर्टेंस है वो सबकी जगह एक ही है, भले ही उसका नाम अलग अलग हो। यानी पत्रों को अलग अलग भाषाओं में अलग अलग नाम से जाना जाता है, लेकिन उसकी इम्पोर्टेंस सब भाषाओं में, सब मज़हब में, सब चीज़ में इक्वल है। जैसे पत्र को उर्दू में ख़त कहते हैं, संस्कृत में पत्र कहते हैं, कन्नड़ में कादक या और तेलुगु में क्या कहते हैं, उत्तरम कहते हैं, जाबू और लेख तथा तमिल में क्रेडिट कहा जाता है। ठीक तो इस तरह से आपको पता चला कि कैसे अलग अलग भाषाओं में अलग अलग ज़बानों में पत्र को अलग अलग नामों से जाना जाता है। पत्र यादों को सहज कर रखते हैं, यानी कि अब देखिए, जो पत्र हैं वो जब आते हैं, चाहे भाई का है, चाहे पापा का है, आप हॉस्टल में तो क्या है वो आप उसे संभाल के रख सकते हैं। जब आप बड़े हो जाएँगे, बूढ़े हो जाएँगे तो आप क्या कहेंगे कि जब मैं हॉस्टल में पढ़ता था तो पापा ने मुझे ये ख़त भेजा था। हम्म, तो क्या वो चीज़ आप संभाल के रख सकते हैं, लेकिन क्या मोबाइल एसएमएस ये आप संभाल के रख सकते हैं? नहीं, क्योंकि पता चला मोबाइल चोरी हो गया, पता चला मोबाइल टूट गया, लो मोबाइल रीसेट पड़ गया, सॉफ्टवेयर ख़राब हो गया, सारे मैसेजेस सब डिलीट। तो वो इम्पोर्टेंस नहीं रहता जो पत्र का है, ठीक है। अब क्या लिखा है, इसमें किसी कोई यानी किसी को कोई संदेह नहीं, ठीक है। हर एक की अपने पत्र लिखने की कला होती है, यानी सब अपने अपने स्टाइल से लिखते हैं। अब मैं वीडियो बना रही हूँ अलग स्टाइल से, हम्म, कोई और बनाएगा हो सकता है मुझसे अच्छी बनाए, हम्म, कोई और हो सकता है कि मैं उससे अच्छी बना रही हूँ। तो क्या है कि सबका अपना अलग स्टाइल है पढ़ाने का। हो सकता है मेरा स्टाइल आपको पसंद आ रहा है, किसी और को ना आए, हम्म, हो सकता है किसी और को किसी और का स्टाइल पसंद आए, मेरा ना पसंद आए। तो क्या है कि मतलब सबका हर चीज़ का अपना अलग अलग स्टाइल होता है और सबकी अपनी अपनी चॉइस भी होती है। हम्म, हो सकता है मेरा पढ़ाने का स्टाइल बहुत अच्छा हो, लेकिन आपको ना पसंद आए क्योंकि आपकी चॉइस वो नहीं है जैसे मैं पढ़ा रही हूँ, है ना। तो इसी तरह से बोल रहे हैं कि पत्र लिखने का भी अपना अलग अलग स्टाइल होता है सबका, और हर एक के पत्रों का अपना दायरा। यानी देखिए अब क्या है, अपना दायरे से मतलब ये है कि जब आप अपने भाई को ख़त लिखेंगे तो आप उससे थोड़ी सी शैतानी भरी बातें कर सकते हैं, लेकिन वही ख़त, वही पत्र अगर आप अपने टीचर को लिख रहे हैं तो क्या आप उनसे इस तरह से बात कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। उनसे जब आप बात करेंगे तो आप पूरे अदब के दायरे में, पूरे तमीज़ के दायरे में बात करेंगे। हम्म, इसी तरह से देखिए दुनिया भर में रोज़ करोड़ों पत्र एक दूसरे को तलाशते तमाम ठिकानों तक पहुंचते हैं, यानी एक जगह से दूसरी जगह भेजे जाते हैं, ठीक है। भारत में ही अगर हम भारत की बात कर लें तो रोज़ साढ़े चार करोड़ चिट्ठियाँ डाक में डाली जाती हैं, जो साबित करती हैं कि पत्र कितनी अहमियत रखते हैं। तो अब आपको पता चला कि कितनी चिट्ठियाँ भारत में भेजी जाती हैं और कितनी अहमियत है इनकी हमारे लिए। अब क्या लिखते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने सन उन्नीस सौ में सही कहा था कि, अब क्या कहा था पढ़ते हैं, हज़ारों सालों तक संचार का साधन केवल हर कार्य या तेज़ या फिर तेज़ घोड़े रहे, क्योंकि एक जगह से घोड़ों के ज़रिए ही जाया जाता था, कार, हवाई जहाज़, ये सब चीज़ें तो होती नहीं थी। उसके बाद पहिया आए, यानी पहिए आए कि यानी गाड़ियाँ बनी, पर रेलवे और तार से भारी बदलाव आया। अच्छा, ख़त ख़त के बाद जो डेवलप हुआ वो तार हुआ, ठीक है, और तार के बाद फिर आपकी नई नई चीज़ें आती नहीं। तार ने रीलों से भी तेज़ गति से संवाद पहुँचाने का सिलसिला शुरू किया, ठीक है। अब देखिए तार जो है ना वो दो चीज़ हो गई, एक तो तार आपके फ़ोन को भी कह सकते हैं, ठीक है, और दूसरा तार ख़त की एक तरह की चीज़ होती थी उसको तार कहा जाता था, ठीक। वो मतलब जैसे स्पीड पोस्ट होती है ना उसी टाइप से हुआ करता था। अब टेलीफोन, वायरलेस और आगे रीड रेडार दुनिया बदल रही है, यानी कि क्या कह रहे हैं कि अब देखिए उनके ज़माने तक मोबाइल तो नहीं आए थे, लेकिन टेलीफोन और वायरलेस तो आ गए थे। हम्म, तो कह रहे हैं कि आगे दुनिया बदल ही रही है, कुछ ना कुछ नया नया आता ही रहेगा। हम्म, अब उसी तरह से देखिए शब्दार्थ हैं आपके, उपयोगिता यानी आवश्यकता, संचार यानी बातचीत या सूचना का आदान प्रदान, आधुनिकतम यानी नया से नया, है ना, संतोष यानी तृप्ति या जो शांति मिलती है, साधन यानी उपकरण, सिलसिला यानी चलन, हम्म, तमाम यानी पूरा, संपूर्ण, ठीक है, विवाद यानी झगड़ा, केंद्रित यानी आधारित, सहज कर यानी संभाल कर, संदेह संदेह माने शक, हम्म, दायरा यानी क्षेत्र, अहमियत यानी महत्व, हम्म, इस ये महत्व देखिए गलत लिखा है, <coughs> सॉरी। अब यहाँ क्या लिखा, हार कार्य यानी संदेश या चिट्ठी ले जाने वाले जो मतलब डाक पोस्टमैन अंकल होते हैं उनको कहा गया है, ठीक। अब क्या लिखा है, अब गद्यांश के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो चलिए पहला प्रश्न पढ़ते हैं। यहाँ लिखा है आपके अनुसार पत्र, फ़ोन और एसएमएस एक दूसरे से कैसे अलग हैं, यानी पत्र जो है वो फ़ोन और एसएमएस से किस प्रकार अलग है ये आपको बताने हैं। तो चलिए इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं। कि अब यहाँ से लिखेंगे कि पत्र जो काम कर सकते हैं वह संचार का आधुनिकतम साधन या फ़ोन एसएमएस नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि पत्र को हम रख सकते हैं संभाल कर, है ना, उनसे भावनाएं जुड़ी होती हैं जो कि एसएमएस नहीं कर सकता, ये एसएमएस वगैरह से नहीं जुड़ती। जैसा अभी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, तो बस आप इसका आंसर यहाँ से यहाँ तक पूरा लिख लेंगे और एक्सप्लेनेशन तो मैंने दे दी है कि पत्रों को हम संभाल के रख सकते हैं, वो इतनी आसानी से फटते या मिसप्लेस नहीं होते जिस तरह से डिलीट हो जाते हैं एसएमएस वगैरह। हम चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। का अगला क्वेश्चन यहाँ लिखा है, पत्र किस तरह महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो देखिए पत्र हर तरह से नई नई भूमिकाएं निभाते रहे हैं और आगे भी निभा ही रहे हैं, है ना। तो चलिए फिर भी देख लेते हैं कि इसका आंसर क्या हो सकता है। यहाँ से लिखेंगे कि दुनिया का तमाम साहित्य पत्रों पर ही केंद्रित है, है ना, और मानव सभ्यता के विकास के लिए भी इन्होंने अनोखी भूमिका निभाई है। ठीक, तो इस तरह से आप लोग इसे कर लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं अब हम लोग।
अब देखिए यहाँ आपका क्या दिया गया है कि नीचे दी गई भाषाओं में पत्र को क्या क्या कहा जाता है। ठीक तो देखिए यहाँ लिखा है कन्नड़, तमिल, उर्दू, तेलुगु, संस्कृत और हिंदी। इन सब में क्या क्या कहा जाता है आपको बताना है। तो चलिए एक काम करते हैं, हम पूरा आंसर देख लेते हैं, जो ऊपर लाइन आई है उस पूरी लाइन को हम एक साथ पढ़ लेंगे। ठीक है, आप चाहे तो इस तरह से इसके आगे लिख देंगे कि कौन सी भाषा में क्या कहा था, और चाहे तो वो पैराग्राफ की तरह भी आंसर लिख सकते हो, जो कि मैं आपको दिखा रही हूँ। आपको यहाँ से ऐसे लिख लेंगे, पत्र को उर्दू में, सॉरी यहाँ पे रानी आया है ना, उर्दू में ख़त, संस्कृत में पत्र, है ना, कन्नड़ में कादक और तेलुगु में उत्तरम, जाबू और खेत तथा तमिल में कडिक कहा जाता है। ठीक तो इस तरह से आप ये पूरा लिख सकते हैं आराम से, तो पूरा लिख देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नहीं तो जहाँ उर्दू लिखा है उसके आगे ख़त लिख दीजिएगा, जहाँ संस्कृत लिखा है वहाँ पत्र लिख दीजिएगा, जहाँ कन्नड़ है वहाँ कादक, ठीक, और जहाँ तेलुगु लिखा है वहाँ उत्तरम, जाबू और लेख लिख दीजिएगा, और जहाँ तमिल है वहाँ कडिक लिख दीजिएगा। ठीक है, तो आप चाहे तो ऐसे भी कर सकते हो, और चाहे पूरा जो मैंने पैराग्राफ बनाया वैसे भी लिख सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे आप लिख लेंगे। चलिए तो लिख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। अब आपका यहाँ अगला क्वेश्चन क्या दिखा है, हमारे देश में रोज़ लगभग कितनी चिट्ठियाँ डाक में डाली जाती हैं? जो महामारी की स्थिति अभी चल रही है यानी कि कोरोना वायरस, आपके अनुसार इसमें कितनी चिट्ठियाँ डाक में रोज़ डाली जाती जा रही होंगी? ठीक है, अब आपको इसका आंसर देना है। एक तो ये वाला तो ऊपर आपके पैराग्राफ से रिलेटेड है, ये वाला आंसर आपको खुद देना है, है ना। तो चलिए एक काम करते हैं, आंसर देख लेते हैं। देखिए आप देख सकते हैं पैराग्राफ के हिसाब से यहाँ लिखा है भारत में हर रोज़ लगभग साढ़े चार करोड़ चिट्ठियाँ डाक में डाली जाती हैं। ठीक, अब हमने बताया कि जो महामारी की स्थिति अभी चल रही है तो मेरे अनुसार कम से कम दो करोड़ चिट्ठियाँ आज भी डाक में डाली जा रही होंगी। क्यों? देखिए उसके दो वजह हैं। एक, जब से महामारी का ज़माना शुरू हुआ है तो बहुत सारे लोग अपने अपने घरों में वापस चले गए हैं, तो इसलिए चिट्ठियों की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ रही है। लेकिन क्या है कि जो रिश्तेदार वगैरह दूर रह रहे हैं तो उनसे हाल चाल पूछने के लिए फिर भी कभी कदार चिट्ठियों की ज़रूरत पड़ती है, वरना आजकल मोबाइल वगैरह से ही लोग बात करते हैं, चिट्ठियों का इतना इस्तेमाल ऑफिशियली यूज़ होता है। मतलब जब आप किसी सरकारी काम इन सब में करते हैं ना तो चिट्ठियों का इस्तेमाल ज़्यादा होता है। रिलेटिव्स में ज़्यादातर लोग फ़ोन पे ही बात करते हैं ना, तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि सिर्फ दो करोड़ चिट्ठियाँ ही भेजी जा रही होंगी। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। पे आपका अगला क्वेश्चन लिखा है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के अनुसार हजारों साल पहले संचार के साधन क्या थे और बदलते बदलते क्या हो गए। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि क्या थे और क्या हो गए। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि हजारों साल तक संचार का साधन केवल हर एक कार्य, यानी हर कार्य का मतलब, हर कार्य का मतलब क्या था अभी बताया मैंने जी बिल्कुल, जो डाक डाक ले जाने वाले भैया होते हैं यानी पोस्टमैन अंकल, है ना, और फिर क्या हो गए, तेज़ घोड़े आ गए, जिसके बाद पहिया आया, इसके बाद रेल और तार आ गए, ठीक है, जिससे भारी बदलाव आया, तार ने रेलों से भी तेज़ गति करी, ठीक है। और इसके बाद ये सिलसिला अभी चल ही रहा है, कभी ख़त्म तो हुआ नहीं, और अब टेलीफोन वायरलेस आ गए और दुनिया आगे बढ़ी रही है, तरक्की कर ही रही है। तो देखिए, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू के सेंटेंस है इसलिए देखिए हमने इन्हें इन्वर्टेड कॉमा में भी कर रखा है, ठीक। तो आप भी इसे इन्वर्टेड कॉमा में करके ही लिखेंगे, क्योंकि उन्होंने कहा कि जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या कहा। तो जब हमसे ये पूछा जाता है ना कि किसने क्या कहा, तो हमें उनकी बातें बिल्कुल डिट्टो सेम टू सेम उतारनी होती है, उसमें हम बिल्कुल भी हेर फेर नहीं कर सकते। अगर हम हेर फेर करेंगे तो वो बात गलत हो जाएगी, ठीक है। और अगर हम किसी की कही हुई बात को कहते हैं तो उसका सिंबल होता है कि उसे हम इन्वर्टेड कॉमा में रखते हैं, ठीक है। चलिए तो अब आगे पढ़ लेते हैं हम लोग। अब आप देखिए आपका यहाँ अगला क्वेश्चन दिया है गतिविधि। ये आपकी गतिविधि है, देखिए अगर आप इसे कर सकते हैं तो, तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं कर सकते क्योंकि थोड़ी सी ये डिफरेंट होती है ना, तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि ये गतिविधि। अब यहाँ क्या लिखा है, अनूठी का अर्थ निराला या विशेष रूप से सबसे अलग होता है, ठीक है, यानी वो चीज़ जो सबसे डिफरेंट है। अब जिस प्रकार चिट्ठियों की दुनिया अनूठी है, उसी प्रकार आपके जीवन में या आपके आसपास क्या-क्या अनूठा है उसका एक पिटारे में सहज कर दिखाइए। यानी कि अब आपको क्या करना है, एक बॉक्स टाइप का बनाना है, पिटारा यानी कि बॉक्स का चित्र बनाना है और उसके अंदर आपको वो सारी चीज़ें चिपकानी है जो चीज़ आपको अनूठी लगती है, यानी अलग लगती है और वो चीज़ से डिफरेंट लगती है, ठीक है। अब आपको उसको चिपकाना है, उसके बारे में आप लिख भी सकते हैं या उसके चित्र भी चिपका सकते हैं। तो अब आपको जो अच्छा लगे वो आप करेंगे ये, क्योंकि गतिविधि है, इसको आप खुद अपने हिसाब से करेंगे। एक बॉक्स बनाएंगे ऐसे करके, ठीक है, और उसके अंदर आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें जो आपको लगता है कि अनूठी हैं ये, उनको आप चिपका लेंगे। फॉर एग्जांपल हाथ वाला पंखा जिससे हम हाथ से झलते हैं वो अनूठी है, उसका रिवाज हमेशा रहा, यानी पुराने ज़माने में भी लोग हाथ वाला पंखा चलाते थे, झलते थे। आज भी जब बत्ती जाती है, लाइट्स नहीं आती हैं, हम्म, तो आज भी एसी वेसी कितना भी तरक्की कर ली हो, एसी लग गए और सब कुछ लग गए, चिल्लर पिलर सब आ गए, लेकिन क्या है जो उस पंखे का मज़ा है वो कहीं भी नहीं। हम्म, आप जितने भी पुराने लोग देखेंगे सब वही पंखा आपको झलते हुए दिखेंगे, है ना। तो इस तरह से मैंने एग्जाम्पल के लिए आपको बताया कि आप यहाँ पंखे का चित्र चिपका के उसके बारे में लिख सकते हैं, है ना। तो इसके अलावा भी और चीज़ें हैं जो आप अपने मम्मी पापा से पूछ सकते हैं, अपने आसपास देख सकते हैं और उन्हें आप करेंगे, ठीक। तो मैं इसका आंसर आपको सिर्फ समझा दिया है, लिखाऊंगी नहीं, ये आप लोग खुद करेंगे। अब आप एट्थ क्लास के बच्चे, थोड़ा काम तो आप खुद भी करेंगे ना। चलिए तो अब आपकी मैथ्स की worksheet है उसको देखते हैं। हम लोग मैथ्स की worksheet को शुरू करते हैं। पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, worksheet नंबर टेन है, लिख लेंगे, क्लास डाल देंगे, सब्जेक्ट डाल देंगे, अपना नाम, टीचर का नाम और डेट आप लोग लिख लेंगे। अब क्या लिखा है, एक चर वाले रेखीय समीकरण, ठीक है। आज हम लोग एक चर वाले रेखीय समीकरण पढ़ेंगे। ये सब मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, चर क्या है, है ना, रेखीय समीकरण क्या है, ये पिछली वर्कशीट में हमने अच्छे से डिस्कस किया है। अगर आपको याद नहीं है तो आप लोग पिछली वर्कशीट एक बार देखेंगे, उसके बाद इसको देखेंगे, ठीक है। चलिए तो हम लोग शुरू करते हैं। एक रोचक पहेली। अब आपको एक पहेली दी गई है क्या, मुक्ता मैडम ने कंचों की एक थैली में से एक मुट्ठी कंचे निकाल कर दूसरी थैली में डाल दिए, ठीक है, और उस थैली की गांठ मारकर बच्चों को कहा कि इस थैली की गांठ को बिना खोले, बिना गिने और इस थैली को बिना पकड़े क्या सभी बच्चे इस थैली में कंचों की संख्या बता सकते हैं। यानी अब देखिए मैम ने क्या कहा कि आपको मतलब उन्होंने मुट्ठी में थैली में से एक थैली में कंचे थे, कितने थे नहीं पता, और उन्होंने मुट्ठी में उनके कितने आए वो भी नहीं पता, उन्होंने इससे निकाल के दूसरे थैले में डाल दिए, कितने डाले कुछ नहीं पता, और इधर से निकाल के इधर डाले और इसमें गांठ लगा दी और कहा ना तुम इसे छुओगे, ना तुम इसे देखोगे, ना तुम इसे गिनोगे और ना तुम इस थैली को खोलोगे, बिना कुछ करे मुझे बताओ कि इसके अंदर कितने कंचे हैं। अब देखिए क्या हुआ, फातिमा का उत्तर। अब एक बच्ची है उसका नाम है फातिमा, उसने उत्तर दिया, क्या दिया फातिमा ने, जानते हो क्या किया, क्या किया, चलिए देखते हैं। उसने पहली थैली में से एक कंचा निकालकर उसको तराजू पर तोला और उसका वज़न पंद्रह ग्राम निकला, ठीक है। यानी अब उसने क्या करा कि एक कंचा लिया, हमने कंचे को मान लिया, मतलब एक कंचा लिया, उसका वज़न उसने क्या बोला कि पंद्रह ग्राम है, ठीक है। अब फातिमा ने दूसरी थैली को तराजू पर रखकर तोला तो उसका वज़न तीन सौ तीस ग्राम निकला, ठीक है। फातिमा खुश हो गई और बोली, मैडम मैं बताऊं कंचों की संख्या कितनी है। सभी बच्चे हैरान रह गए जब मैडम ने फातिमा का उत्तर सही बताया और फातिमा ने सभी बच्चों को समझाया कि अब जब मैम ने उसका उत्तर सही बताया कि हाँ बेटा आपने सही जवाब दिया, बिल्कुल सही, वेरी गुड, तो अब उन्होंने कहा कैसे, मतलब बच्चे हैरान हो गए कि क्या है इसका आंसर, इसने किस तरह से हमें ये आंसर सही कर दिया, और मैडम ने इसके आंसर को भी राइट कह दिया कि हाँ आपका आंसर बिल्कुल सही है। तो उसने कैसे बताया, चलिए इसका आंसर देखते हैं। अब देखिए क्या लिखा है यहाँ, माना दूसरी थैली में कंचे की संख्या के है, यानी कि हमें पता नहीं है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो ये होता है के ए बी सी डी हम कुछ भी ले सकते हैं, है ना, चर हम कुछ भी ले सकते हैं, मैंने आपको बताया था पहले भी, ठीक। अब क्या लिखा, अब दूसरी थैली में जो कंचे की संख्या थी वो पंद्रह थी, अब हमने पंद्रह इंटू के करा, तो जब भी देखिए जो भी आपके कॉन्स्टेंट्स यानी कि जो वो वेरिएबल्स होते हैं, यानी जो चर होते हैं आपके, ये डिफरेंट होते हैं, तो इनको अगर जैसे प्लस में लिखना है तो के प्लस फाइव होगा, ठीक है। अगर माइनस में लिखेंगे तो के माइनस फाइव होगा। ये मैं आपको एग्जाम्पल क्या समझा रही हूँ कि इन्हें कैसे लिखते हैं, ठीक है। अगर डिवाइड में लिखेंगे तो इसे के डिवाइडेड बाय फाइव होगा, लेकिन अगर हमें मल्टीप्लाई में लिखना है तो हम इसे फाइव के ऐसे ही लिख देंगे, ठीक है। तो ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखिएगा, प्लस में साइन होगा, माइनस में साइन होगा, डिवाइड में इस तरह से बना हुआ होगा, लेकिन मल्टीप्लाई में दोनों को एक साथ लिखा जाएगा और दोनों के बीच में कोई भी निशान नहीं होगा, ठीक। तो वही चीज़ यहाँ देखिए, इन्होंने इसको मल्टीप्लाई करा तो पंद्रह के हो गया, क्यों किया हमने पंद्रह से मल्टीप्लाई? क्योंकि एक कंचे का वज़न जो था वो पंद्रह ग्राम था, इसलिए यहाँ पे पंद्रह आ गया, ठीक है। अब दूसरी थैली के जो सभी कंचे थे उनका वज़न कितना निकला था? तीन सौ तीस ग्राम निकला था। तो अब क्या मतलब हुआ कि पाँच, वो पंद्रह के बराबर तीन सौ तीस ग्राम, ठीक है ना। तो अब ये दोनों बराबर हुए। अब देखिए क्या है, इसके नीचे ये था, अब हमने क्या काम करा, दोनों को पंद्रह काटना था तो दोनों के नीचे हमने पंद्रह पंद्रह रख दिया। कितना कितना रख दिया? पंद्रह पंद्रह। ये हम अपने आप से रख सकते हैं। देखिए मैथ्स में कुछ चीज़ें होती है, जब हमें इक्वेशन को बैलेंस करना होता है ना, तो कुछ चीज़ें हम बढ़ा और घटा सकते हैं, ठीक। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे आप कुछ लेने जाते हैं मार्केट में, हम्म, अब अगर अंकल ने ऐसा करा कि तराजू के एक पले में एक किलो का बाट रखा और दूसरे पले में सब्ज़ी डाली। अब अगर सब्ज़ी ज़्यादा होती है तो वो इधर कुछ बाट बढ़ा देते हैं ना पूछ के कि आंटी जी क्या मैं ये थोड़ा सा बढ़ा दूँ, सवा किलो कर दूँ, बोलते हैं ना ऐसे। या अगर मान लीजिए उनके पास सब्ज़ी कम निकली एक किलो से, तो वो क्या करते हैं कि आंटी जी थोड़ी सी सब्ज़ी और ज़्यादा कर दूँ, यानी बाट को कम कर दूँ, करते नहीं करते ऐसे। तो वही चीज़ है। अब देखिए आपका क्या आया, ये पंद्रह के था, इसके बटे में भी हमने पंद्रह रख दिया, और यहाँ पे तीन सौ तीस था, इसके बटे में भी हमने पंद्रह रख दिया, तो ये पंद्रह से ये पंद्रह कट गया। अब यहाँ क्या बचा, खाली के बचा। हम्म, अब ये पंद्रह है, इसको हम इससे काटेंगे तो, तो पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, ठीक है, और फिर ये तीन बचा, ये तीस हो जाएगा, फिर पंद्रह दूनी तीस, तो आंसर कितना आया बाईस, यानी उसके अंदर कितने कंचे थे, बाईस कंचे थे। तो आई ना मज़ा, ठीक है। तो इस तरह से उसने ये कर लिया। तो अब यहाँ देखिए क्या लिखा है, निष्कर्ष यानी कि खुलासा, जो हमने अभी तक इतना सब कुछ ऊपर दिमाग मारी करी उससे हमें हासिल वसूल क्या हुआ। तो हमने देखा कि तराजू सामान का एक प्रतीक है और समीकरण को बराबर रखने के लिए हमें दोनों पक्षों में एक समान राशि जोड़ते हैं, यानी कि जो भी राशि है वो एक बराबर होनी चाहिए, या घटाते हैं या गुणा करते हैं या भाग करते हैं, लेकिन जो पक्ष आते हैं वो बराबर होना चाहिए ताकि दोनों आप, दोनों पक्ष आपस में संवेद यानी बराबर रहें, ठीक। अब देखिए यहाँ जैसे इन्होंने एक उदाहरण दिया, रवि के पास मीना से पाँच अधिक पेंसिल है, यानी एक बच्ची है मीना, उसके पास अगर मान लीजिए हम कह दें कि उसके पास सौ पेंसिल है, तो रवि के पास उससे पाँच अधिक है, यानी उसके पास एक सौ पाँच होंगी अगर उसके पास सौ है, ठीक है। अगर उसके पास पाँच है तो उसके पास पाँच से अधिक होगी, यानी उसके पास दस होंगी, समझ रहे हैं। तो अगर हम मान लें कि यदि दोनों के पास कुल उन्नीस पेंसिल है, तो अब ये बताइए रवि और मीना के पास कुल कितनी कितनी पेंसिल है। तो सिंपल है, कर लेंगे हम फटाफट। देखिए कि मीना के पास जो पेन, माना कि मीना पास जो पेंसिल है उसे हमने पी मान लिया, ठीक है, और रवि के पास मीना से पाँच ज़्यादा है तो हमने पी प्लस पाँच मान लिया, ठीक है। ये देखिए ये हम थिंकिंग पे करते हैं, जो वेरिएबल्स वाले सवाल होते हैं ना समीकरण वाले, ये हम मान के ऊपर करते हैं, ठीक है, मान लेते हैं, अज्यूम करते हैं, ठीक। तो अब हमने मीना के पास जो पेंसिल थी उसे हमने पी मान लिया, अब रवि के पास जो पेंसिल थी उसे हमने पी प्लस पाँच मान लिया। अब दोनों के पास कुल कितनी पेंसिल थी, उन्नीस, तो अभी आपकी इक्वेशन बन गई पी प्लस पी प्लस पाँच is equal to उन्नीस, यानी इनकी पेंसिल प्लस ये पेंसिल इज इक्वल टू उन्नीस, यही होगा। तो अब दोनों पक्षों में से पाँच घटाए अगर आप तो देखिए ये P प्लस P और प्लस फाइव था ना, और इधर क्या था, उन्नीस था। तो अब दोनों पक्षों में यानी यहाँ पे भी माइनस फाइव होगा और यहाँ पे भी माइनस फाइव होगा बराबर से पहले, है ना। तो देखिए यहाँ भी पाई माइनस फाइव आ गया, यहाँ भी आ गया। तो देखिए अब क्या हुआ आपका, ये दो पी जुड़ के ये हो गए दो पी, ठीक, ये माइनस से माइनस कट गया और ये उन्नीस में से पाँच गया, बचा चौदह। तो अब देखिए आपका आंसर क्या हुआ, टू पी बराबर चौदह, यही हुआ। तो अब क्या होता है, देखिए ये टू पी जो है, टू पी बराबर चौदह जो है, ये टू पी इसके साथ मल्टीप्लाई में, तो पी इधर बचेगा चौदह के साथ दो बटे में आ जाएगा, ठीक। अब दो बटे में अगर आप काट देंगे, दो एक कम दो, दो सत्ते चौदह, तो P की वैल्यू कितनी आई, सात। यानी कि जो मतलब बच्चा है कौन, मीना, मीना के पास कितनी पेंसिल है, सात पेंसिल है, ठीक, मीना पास सात है। इसीलिए अगर हम देखें कि मीना के पास सात पेंसिल है तो रवि के पास उससे सात मतलब पाँच ज़्यादा है, तो सात और पाँच कितने हो गए, बारह, यानी उनके पास कितनी हो गई, बारह। अब आप देखें कि मीना के पास कितनी पेंसिल है, सात, और रवि के पास कितनी पेंसिल है, बारह। तो अब देखिए ज़रा सात और बारह को प्लस करेंगे, आ गया ना उन्नीस, तो दोनों की पेंसिल का जोड़ आ गया उन्नीस। आई समझ में? तो ये बहुत मज़ेदार क्वेश्चंस होते हैं, अगर आपको समझ में आ जाए। अगर आपको समझ में नहीं आएंगे ना तो ये क्वेश्चन बहुत मुश्किल हो जाते हैं, ठीक। तो इसीलिए आप हमेशा याद रखें इसको, ये वीडियो ना आप मेरी कम से कम दो बार देखें, ठीक। उसके बाद आपको और अच्छे से समझ में आता है। अगर फिर भी नहीं आएगा तो फिर एक बार और देखें। ऐसी बात नहीं है कि इसमें कोई भी चीज़ मुश्किल है, लेकिन क्या है कि कभी हम जब करने बैठते हैं ना तो कुछ चीज़ें हमारे समझ में नहीं आती, जो हम दोबारा जब समझते हैं तो समझ में आती हैं, है ना। जब आप देखिए टीचर आपको समझा रही होती हैं, आपके एक बार में समझ, फिर कहते हैं मैम प्लीज़ ये वाली लाइन दोबारा समझा दीजिए, मेरे समझ में नहीं आई। हम्म, अब आप मुझसे तो ये बात नहीं कहेंगे कि मैम दोबारा समझाइए, तो उसके लिए मैं आपको कहूँगी कि आप मेरी वीडियो को दोबारा देखें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिखा है आपने देखा कि आपने क्या देखा, एक पक्ष बा यानी कि एक पक्ष है या बाएं पक्ष या चार चरों के रूप में बदलने एक दूसरे पक्ष या दाएं पक्ष की संख्या में बदलने पर क्या होता है। यानी अब ये मतलब आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि देखिए बीच में होता है बराबर का निशान, ठीक, इधर कुछ संख्या होती है, कुछ संख्या इधर होती है। तो अगर हम इधर की संख्या इधर लाते हैं या इधर की संख्या इधर ले जाते हैं और उस पर अगर कोई जमा या घटा का साइन है तो इधर जाने पे क्या कोई चेंजेस आती है या नहीं आती, वो चीज़ यहाँ आपको बता रहे हैं। तो देखिए अगर लिखा है हमारे बाएं पक्ष में जो संख्या जमा की होती है अगर हम उसे दाएं पक्ष की तरफ ले जाते हैं तो वो घटा की हो जाती है। ये सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है। मुझे नहीं पता आपने सिक्स में या सेवन्थ में पढ़ा है या नहीं पढ़ा, लेकिन अभी मैं आप क्योंकि पढ़ा रही हूँ तो आपको, और यहाँ पे आ भी गया है तो ये बात आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि देखिए इक्वल्स टू का निशान यानी बराबर का निशान होता है यदि कोई संख्या इधर माइनस में है, ठीक है, और वो इधर जब जाती है तो वो प्लस में होती है, हमेशा याद रखिएगा। अगर कोई संख्या इधर प्लस में है और अगर वो इधर आएगी तो वो माइनस में होगी। सेम यही इधर है, अगर ये इधर प्लस में है ना तो इधर आएगा तो ये माइनस में ही हो जाएगा।
ठीक है, सेम इसी तरह से अगर कोई संख्या इधर भाग में है तो इधर आके वो गुणा में होगी, और अगर इधर गुणा में है तो इधर आके वो भाग में हो जाएगी। ठीक उसी चीज़ को वो यहाँ कहना, चलिए एक बार देख लेते हैं कि अगर बाएं पक्ष में जो घटा में होती है वो दाएं पक्ष में जाके जमा में हो जाती है, ठीक है, या बाएं पक्ष में जो संख्या गुणा में होती है वो दाएं पक्ष में जाके भाग में हो जाती है, ठीक, जो बाएं पक्ष में संख्या भाग में होती है वो दाएं पक्ष में जाके गुणा में हो जाती है, ठीक है, क्योंकि जमा घटा गुणा भाग एक दूसरे के पूरक है, यानी ये अपोजिट है, जमा घटा का गुणा भाग का, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने बहुत आसान भाषा में आपको समझा दी कि आप हमेशा याद रखेंगे। जैसे अब आप यहाँ देख सकते हैं, ये देखिए, ये है ना कि यहाँ पे ये आपका टू पी था, ठीक है, तो इधर मल्टीप्लाई में था, जब हम ये चौदह को जब हमने पी इधर छोड़ा तो हमने दो को इधर लाया तो ये इधर भाग में आया कि नहीं आया, फिर तो हमने काटा दो एक कम दो, दो सत्ते चौदह, आई समझ में बात। तो इस तरह से आप इसे कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आपके क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए कुछ अन्य प्रश्नों को हल करें। अब यहाँ लिखा y माइनस सात इज इक्वल टू सत्ताईस, तो आपको इसे सॉल्व करना है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं हम लोग। अब आप देखिए जैसा अभी हम लोग पिछले पढ़ के आए हैं उसके अकॉर्डिंग ये देखिए y माइनस सेवन था, तो जब y seven is equal to के इधर जाएगा तो किसमें हो जाएगा, प्लस में, ठीक है। तो y प्लस कितना हो जाएगा, seven, twenty seven plus seven is equal to thirty four, तो y की वैल्यू कितनी निकली आपकी, थर्टी फोर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब देखिए आपका यहाँ दूसरा क्या दिया गया है, सेवन अपॉन में two L is equal to two upon में सेवन, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अब देखिए ये सेवन अपॉन में टू एल है और इधर टू अपॉन में सेवन है, यही क्वेश्चन आपका। अब क्या होता है, जो ये टू है ये इधर किसमें है, डिवाइड में, तो इधर किसमें आ जाएगा, मल्टीप्लाई में, तो टू मल्टीप्लाई टू कितना हो गया, फोर, और सेवन ये सेवन रहेगा, ठीक है। अब ये सेवन एल जो इधर था इसका एल इधर किसमें है, मल्टीप्लाई में, तो इधर किसमें आएगा, डिवाइड में, ठीक है। जिसके ऊपर कुछ नहीं होता वो वन के साथ आता है, ठीक। तो आप देखिए फोर वन सा फोर हो जाएगा और सेवन सेवन सा फोर्टी नाइन, ठीक। या बल्कि आप ऐसे भी कह सकते हैं कि जब हम इस पूरी डिजिट को इधर ले लेके आएंगे तो ये उल्टी होके आएगी। कैसे आएगी, ये सेवन अपॉन में टू है ना, ये टू अपॉन में सेवन के रूप में आएगी, ठीक है। तो जैसे टू है इसके नीचे सेवन आ जाएगा, तो टू टू ज़ा फोर और सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, आप ऐसे भी लिख सकते हैं। तो दोनों तरीके सही है, जैसा ये दिख रहा है आपको इसको भी आप लिख लेंगे, ये तरीका भी ठीक है, ठीक। तो चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन यहाँ क्या दिया गया है, nine u plus two upon में seven u is equal to four. चलिए इसको सॉल्व करते हैं। यही आपकी इक्वेशन है, नाइन यू, ठीक है, अपॉन में वन हो जाएगा और प्लस टू you upon में सेवन हो जाएगा और इज इक्वल टू में फोर हो जाएगा, यही है। तो अब क्या करते हैं, हम पहले नीचे वाले डिजिट की ले लेते हैं एल सी एम, तो इसका एल सी एम हो जाएगा सेवन, और जब हम सेवन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्सटी थ्री, ठीक है। और उसके बाद हम इन दोनों को प्लस कर देंगे तो ये सिक्सटी थ्री प्लस टू हो जाएगा सिक्सटी फाइव, और इधर भी हम सेवन, जी सेवन इधर था ना, वो इधर आ जाएगा मल्टीप्लाई में, ठीक। तो ये फोर इंटू सेवन हो जाएगा, है ना? तो ये कितना हो जाएगा अट्ठाईस। अभी इधर मल्टीप्लाई में है तो इधर किसमें आ जाएगा? डिवाइड में। तो यही आपका क्या हो जाएगा? आंसर। ठीक है, तो अब आप लोग इसको इस तरह से ही उतार लेंगे जैसे मैंने लिखा है ना, आप सेम एज इट इज़ इसे ऐसे ही उतार लें, यही आपका आंसर हो जाएगा। और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो इस वीडियो को दोबारा से देखें ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। तो आज की वर्कशीट को हम लोग यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.